बोली कि जो वेल एजुकेटेड पर्सन है, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो, वो इन लफड़ों में नहीं पड़ता। उसका मेन काम है पैसा कमाना। पैसा किसी धर्म का नहीं है। पाँच सौ का नोट हिंदू के हाथ से गिरे, मुसलमान के हाथ से गिरे, नीचे पाँच सौ का ही रहना है। भारत चलाई, साले लोगों ने सीटें फाड़ दी, देखे फाड़ के चेक कर रहे हैं क्वालिटी कैसी है। जब लोग ही जाहिल है हमारे देश के तो सरकार क्या ना करेगी। सेंटर में मोदी जी की बात आती है, अगर मुझे मोदी और मैं rahul gandhi को कंपेयर करूं, मुझे rahul gandhi से कहीं बेटर मोदी जी लगते हैं, मैं उन्हें वोट देता हूँ। कितने सालों से अवेयर कर रहे हैं, इंडिया के लोग ऐसे ही हैं। ट्रेन में तुम मग्गा लगाओ, मग्गा तोड़ के ले जाते हैं। सरकार गलत नहीं है, काम है, उसका एक ड्रेस कोड है, वो फॉलो होना चाहिए ना, उसमें भगवा रहना चाहिए ना उसमें हिजाब।
के लिए कर दूं, अगर इस देश का मुसलमान ये सोचा कि संख्या बल पर अपना प्रधानमंत्री बनाएगा तो भी गलत सोच रहा है, और अगर हिंदू सोच रहा है तो भी गलत सोच रहा है।
डेमोक्रेसी है तो सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं है, मेरे लिए भी है। मुझे योगी अच्छा लगता है, मोदी अच्छा लगता है, मैं हजार बार बोलूंगा।
ठीक है, जवाब
हम अरे भाई सुनो सुनो
दिक्कत क्या है?
जय श्री राम, भारत माता की। अरे इनको सरकार अच्छी लगती है मायावती की, केजरीवाल की, इनका अपना ओपिनियन है, हमारा ओपिनियन अपना है। We can stand for our opinion, ये अपने के लिए रहेंगे, किसी के ओपिनियन को ये गलत नहीं बोल सकते। और मैंने अकेले नहीं, या मेरा वोट तो यूपी में है नहीं, मैंने तो यूपी में योगी को जितवाया नहीं, इन्हीं लोगों ने जितवाया भाई, मैंने तो नहीं जितवाया ना।
अरे मैं बताऊं कैसे जीते हैं?
वो कैसे जीते सर बताइए।
मैं बताऊंगा ई वी एम के घोटाले से।
आ, आ, अब ये घोटाले पे आ गए, बताओ बताओ।
जवाब मैं ले लूं इनसे, जवाब ले लूं भाई,
सुनो सुनो, पता है क्या है गलती, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अब सौ मूर्ख भी मिल जाए तो एक सही इंसान को गलत ठहरा देते हैं, मगर वो गलत होता नहीं। एक बार एक मिनट सुनो यार, मैंने क्या कहा, सुन नहीं पाएंगे, सुन सकते हो सुन सकते हो सुन सकते हो सुन सकते हो, मैं आपको नहीं बोल रहा।
आप सही हो सर, मैं तो कह रहा हूँ हम गलत हैं, पर हमारे गलत होने में आपको क्या दिक्कत है?
अरे सुनो,
यही हिंदू धर्म का संस्कार है, अपने से बड़ों को इज्जत देना। वरना इतनी देर में तो अगर हिमाचल में होता तो डेमो बता देता अभी तक को क्या होता है।
हिंदू धर्म का संस्कार है यो, हिंदू धर्म, यो हिंदू धर्म का संस्कार है। हिंदू सं, हिंदू धर्म का संस्कार ये भी है।
एक मिनट एक मिनट, ये बंदा नहीं
बी एच यू में जो बलात्कार करा है वो भी हिंदू धर्म का संस्कार है।
अरे तो फांसी दो ना बलात्कारी को, गोली मारो। हम कब कह रहे हैं उसे मत दो यार। अब देखो बलात्कारी भी आगे, मैंने कब बोला मत दो यार, उसे मेरे से गोली मरवा दो भाई। कोई बलात्कार करता है हमसे मरवा, अरे बाहर निकालो, पूरी पार्टी गलत होगी।
तुम कर रहे हो ना, तुम कर रहे हो ना जस्टिफाई। और दूसरी बात, राजस्थान पे दलित का दलित का बच्चा पानी पीते हुए मारा गया।
Congress के किसी नेता भी आज तक करप्शन का दाग नहीं लगा,
राजस्थान
एक भी नेता। पी चिदम्बरम ने एक बार एक बात कही थी कि डिजिटलाइजेशन नहीं हो सकती इंडिया में, पच्चीस पैसा या चालीस पैसा कैसे देंगे हम, ऑनलाइन कैसे करेंगे। आज पूरे इंडिया में नहीं चला क्या ऑनलाइन, चीजें बदले नहीं।
लाया कौन?
अरे कोई बात,
एन पी सी आई कौन लाया?
नेट बैंकिंग उससे पहले ही यार,
अरे नेट बैंकिंग कितने
नहीं लाया कौन? एन पी सी आई लाया
हाँ
लोग चलाते थे
कौन?
बताओ, नेट बैंकिंग उससे पहले ही।
नहीं लाया कौन? नहीं लाया कौन? अरे वही चिदम्बरम फाइनेंस मिनिस्टर था, वही लाया यार।
सवाल करते सुनिए, सवाल करते तो जवाब सुन लिया कीजिए।
सवाल कर रहा मैं चीज को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ।
करते हो यार।
नेट बैंकिंग करते थे आज से कितने साल पहले, उतनी नेट बैंकिंग चलती, शायद मैंने नहीं करी
सुनो, ये Bjp के धुर सपोर्टर, ठीक है, और इनको एक भाई सुना करो यार, सुना करो।
यार, मैं तो भी सुनो।
फिर मैं मैं मिसालें देता हूँ, तुम्हारे को नहीं बोला लेकिन फिर भी ठीक है। ये कह रहे संस्कार हैं। पहली बात तो भैया हिमाचल, मद्रास, जहाँ भारत के जिस कोने में चलना हो चल देना, ठीक है, खुला चैलेंज, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, एक बात।
ठीक है भाई,
दूसरी बात, ठीक है भाई, ये कह रहे हैं कि पहले तुम्हारी तनख्वाह, दो हज़ार चौदह में मेरा बिजनेस था, ठीक, ध्यान से सुनना, कोविड के टाइम पे मैंने बिजनेस बंद कर दिया, उसके बाद मैं पार्ट टाइम में स्कूल जाता था, अभी भी स्कूल में ही हूँ। बिजनेस और स्कूल एक साथ चल सकते हैं, मैं बिजनेस, ठीक है।
मैं मना थोड़ी कर रहा हूँ।
और सुनिए, सुनो मेरी बात, तो तुमने कहा कि पहले स्कूल जाते थे, अभी नौकरी थी, अभी बिजनेस हो गया, तो बिजनेस था मेरा, अब भी है, ठीक है। और एक बात, दूसरी बात, ये कह रहे हैं कि दो हज़ार चौदह में जो इनकम थी, एक नॉर्मल सा बिहार राज्य है उसकी भी बता देता हूँ तो मैं क्या कैसे ये देश को गुमराह करती है। बिहार की पर कैपिटा इनकम दो हज़ार पाँच में नौ आठ सौ पैंतीस रुपये थी, ठीक है, ध्यान से सुनना, आठ सौ पैंतीस रुपये थी। और वो पर कैपिटा इनकम जब नीतीश की सरकार आई दो हज़ार उन्नीस में मोदी जी के शासनकाल में, ठीक है, वो हो गई अड़तालीस हज़ार रुपये, ठीक है, आठ सौ पैंतीस और अड़तालीस हज़ार रुपये, ध्यान से सुनना, ठीक है। अब ये समझने की बात है कि दो हज़ार चार पाँच में, ठीक है, जो आठ सौ पैंतीस रुपये थी, उसके बाद दो हज़ार उन्नीस में जो बनी, तो वो जो आठ सौ पैंतीस रुपये थे, ठीक है, दो हज़ार चार के, ठीक है, उतने रुपये में जितनी शॉपिंग हो रही थी दो हज़ार चार पाँच में, वो आज के चालीस हज़ार रुपये की शॉपिंग के बराबर थी। यानी आठ सौ पैंतीस में जो सामान आ रहा था वो आज चालीस हज़ार रुपये में आता है। तो कितनी तरक्की हुई दो हज़ार चार से अगर देखा जाए तो, यानी वो आठ सौ पैंतीस आज के चालीस हज़ार रुपये हैं, ये समझा जाए तो। देश को गुमराह करें कि तुम्हारी इनकम भी तो बढ़ी है, इनकम और मनी इन्फ्लेशन में इतना गैप हो गया है, यानी महंगाई बढ़ी इतनी और इनकम बढ़ी यहाँ से इतनी, ठीक है। ये बात इनको समझ में नहीं आएगी। एक बात, मैं इकोनॉमिक्स के अगर छात्र होते तो नहीं समझ में आती। दूसरी, ठीक है, दो तुम सॉफ्टवेयर के छात्र हो, ठीक है, ठीक है, नहीं नहीं सुनो, ठीक है।
छात्र तो सॉफ्टवेयर में क्या क्या पढ़ाया जाता है?
अब इसके बाद दूसरी दूसरी बात रह गई, ये कह रहे हैं योगी भाई हॉस्पिटल भाई उनने बनवाया तो उससे बनवा लो ना। मौजूदा में जो सरकार रहती है सवाल पूछा जाता है उससे। और और सुनो, आर टी आई डालने की बात है, देश में बहुत लोग आर टी आई डालते हैं और उनके आर टी आई के जवाब में यही है कि योगी जी ने अस्पताल नहीं खुलवाए, ठीक है भाई, स्कूल नहीं खुलवाए।
दे रहा है ना
और रही बात सड़क, तुम देख रहे हो सड़कें पहले भी बनती थी, रफ्तार बढ़ी इस गवर्नमेंट में, सच बात है, नितिन गडकरी परफॉर्मिंग नेता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, सड़कों के किनारे जो कॉलोनियाँ हैं उनमें स्कूल हॉस्पिटल नहीं है आज भी। ये जिस जहाँ रहते हैं नोएडा सेक्टर तिरसठ रहते हैं, मैं चैलेंज देता हूँ उन्हें, नोएडा एन सी आर का क्षेत्र क्षेत्र सेवेंटी परसेंट हायर एजुकेशन के लिए दिल्ली पर डिपेंड है, सेवेंटी परसेंट हॉस्पिटलिटी के लिए दिल्ली पर डिपेंड है, और दिल्ली में केजरीवाल के हॉस्पिटल हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के हॉस्पिटल कम है, स्टेट गवर्नमेंट के ज़्यादा है।
अब इन्होंने बोला कि वो लोग वहाँ पे जाते हैं, तो अब से जब से योगी सरकार आई तभी से जाना शुरू किया, पहले तो यहीं इलाज हो जाता होगा, पहला पॉइंट मेरा। तो मतलब लोग तो पहले से ही जा रहे हैं, तो ना उस सरकार ने इनको कुछ दिया ना ये दे रही है। एक मिनट, मैं आपके बीच में बोला, मैं नहीं बोला, उसने भी नहीं दिया, तो फिर ये किस बात पे सपोर्ट करते हैं सरकार? लेकिन रुक जाइए, मुझे बात करने दीजिए। बोला इन्होंने अपने मुंह से बोला कि भाई पहले से लोग वहां जा रहे, तो आपने उस समय कितना इसके ऊपर आपने अपना एक्शन लिया, कितना आपने इसके अगेंस्ट में विरोध दिया। अगर हम चीज़ों को, इंफ्रास्ट्रक्चर को ऐसे ही खड़ा कर देंगे तो उस इंफ्रास्ट्रक्चर का फ़ायदा क्या है अगर हमारे पास उसको चलाने लायक ताकत नहीं है। ठीक है, योगी ने कोई अस्पताल नहीं बनवाया तो कौन सा बंद करवाया मुझे ये बता दो। कौन सा यू पी का अस्पताल है जहाँ पे धर्म देख के आज इलाज हो रहा है? बताओ योगी ने क्या कर दिया चोला पहनने से? अरे वो अपना रिप्रेजेंट करता है किसी को, उसमें क्या दिक्कत है? अगर मुसलमान टोपी लगाता है हमें तो कभी ऐतराज नहीं रहा, हमारे भाई लगाओ, तो योगी चोला पहनता है, क्यों दिक्कत है भाई? अरे हिजाब पे दिक्कत, देखो लड़कियां हैं, लड़कियों को ओपन माइंडेड है, उनको अपनी मर्जी से, आप क्यों उनको रोकना चाहते हो? Everybody has the right, वो अपनी मर्जी से फ्रीडम है, उनको कुछ मर्जी पहने, क्यों है दिक्कत हमें हिजाब से? अरे क्यों ढक रहे हो? लोगों को अपनी आंखें सही करनी है। वो मैं अगर लड़की को गलत नजर से देख रहा हूँ, मेरी नजर गंदी है, लड़की की गलती नहीं है उसमें, आप उसको हिजाब में ढक के क्यों रख रहे हो?
हिजाब है ना, ढक के क्यों रख रहे हैं हम उनको?
क्यों बोलिए आप।
पहली बात ये कहना कि पिछली सरकारों ने नहीं बनाया, पहले भी जा रहा था, सवाल पहले भी उठाए जा रहे थे और इसलिए सरकार बदली है कि व्यवस्था बदले। अगर व्यवस्था सेम ही रहनी थी तो फिर सरकार बदलने की जरूरत थी।
तो फिर आपने योगी को वोट दिया है
उसी को एक मिनट एक मिनट, मैंने नहीं दिया, देश प्रदेश की जनता ने तो दिया।
तो फिर तो आप क्यों दिक्कत कर रहे हो उनसे?
एक मिनट, मैं दिक्कत क्यों नहीं करूंगा, मैंने प्रदेश नहीं नहीं सुनो, एक मिनट एक मिनट सुनो, प्रदेश की जनता ने दिया, सरकार तो दूसरी है, व्यवस्था बदलने के लिए दूसरी सरकार आई है ना, तो व्यवस्था बदलनी चाहिए, एक बात।
क्यों करोगे जब आपने उस पार्टी को वोट ही नहीं दिया? अरे आपने जब उस पार्टी को दिया ही नहीं।
दूसरी बात ये कहते हैं हिजाब की, आंध्रा में एक स्कूल का था ना, आंध्रा था जनता में, कर्नाटक में, कि वो बच्चे हिजाब पहन कर आए, एग्जाम नहीं देने दिया जाए, ठीक है। देखो मैं भी इस चीज़ के समर्थन में हूँ कि स्कूल में अपना एक ड्रेस कोड होता है, ठीक है, और स्कूल में ड्रेस का मतलब ही है कि ना तुम हिंदू बच्चे, ना मुसलमान, ना ना तुम एस सी रहे, ना एस टी, ना ओ बी सी, सेम हो गए बच्चे, ठीक है, भेद भेदभाव नहीं होता बच्चों के बीच, अच्छी चीज़ है। लेकिन ये मैटर था किसके बीच का? ये उस स्कूल के बीच का और उस बच्ची के पेरेंट्स के बीच का मैटर था। स्कूल का बच्चा समझता या स्कूल उसका नाम काट देता, बात खत्म थी, पेरेंट्स जाके समझा समझ लेता, कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक। लेकिन क्या हुआ, वो बच्ची हिजाब पहन के पहले गई, गलती उस बच्ची की, लेकिन उसको समझाने के लिए कौन आया? स्कूल का प्रशासन नहीं आया, बजरंग दल के लड़के आए। मतलब मैं हिजाब पहन रहा हूँ, मैं गलत है, ये समझाने के लिए मुझे सरकार नहीं समझाएगी, मेरी व्यवस्था नहीं समझाएगी, बजरंग दल के गुंडे समझाएंगे, ठीक है।
अभी ठीक है,
अब सुनो, हिजाब पहनना लड़की को जबरदस्ती बनाया गया है, उसने अपनी मर्जी से पहना, ये डिसाइड कौन करेगा? वो लड़की डिसाइड करेगी या बजरंग दल डिसाइड करेगा या देश की Bjp की नेता डिसाइड करेगी? भाई भैया वो पहन रही है, कोई जबरदस्ती पहना रहा है, वो लड़की भी आवाज़ उठा सकती है ना, ठीक। भाई अगर वो लड़की किसी भी, मैं कह रहा हूँ किसी भी लड़की का बयान दिखा दो, इस लड़की ने कहा गया हो मैं पहनना नहीं चाहती है, जब मुझे जबरदस्ती पहनाया जा रहा हो तो हटना चाहिए, ठीक। अगर वो अपनी मर्जी से पहन रही है तो भैया अपनी मर्जी का कपड़ा पहनने का अधिकार है इस देश में सबको, और वो पहन रही है, क्या दिक्कत है, ठीक है। अब भाई वो हिजाब पहने, चाहे वो बिकनी पहने, चाहे भगवा पहने, वो उसकी अपनी निजी बात है, इसको जस्टिफाई करेगा कोई दूसरे धर्म का व्यक्ति, क्यों?
चीज पे कमेंट देता हूँ। अगर इन्होंने ये चीज़ बोली है हिजाब के ऊपर, इनका ये कमेंट रहा है कि भाई ये गलत हो गया और बीच में बजरंग दल आए। अभी एक स्टेट का इंसिडेंस था, वहाँ पे किसी ने हिंदी में बात करी थी, मेरे को स्टेट का नाम याद नहीं आ रहा, तो उन्होंने बोला कि टॉक हमारी नेटिव लैंग्वेज में बात करो, तब क्यों नहीं किसी को विरोध आया?
बिल्कुल विरोध हुआ उसका भी, हुआ है, उसका भी विरोध हुआ है।
कौन आया उसमें? एफ I R छोड़िए, एक एफ I R बंदों ने करी, वो एक अलग चीज़ है। जैसे इन्होंने बोला बजरंग दल उसमें आया। सुनिए, अगर हम कोई एग्जाम देने जाते हैं, there is a protocol. आप जे ई का एग्जाम देने जाइए, आपको और बहुत सी स्ट्रिक्टनेस होती है, तो वो चीज़ फॉलो होनी चाहिए। किसी भी स्कूल में ये नहीं है, आप ये भगवा भी नहीं होना चाहिए। एग्जाम है, उसका एक ड्रेस कोड है, वो फॉलो होना चाहिए, ना उसमें भगवा रहना चाहिए, ना उसमें हिजाब होना चाहिए। राहत इंदौरी ने बोला था ना, किसी के बाप का हिंदुस्तान नहीं है, सबका खून है इस मिट्टी में, ठीक है। अगर
अंग्रेजों ने भारत में दो सौ साल राज किया, ठीक है। उनके एक नेता की मूर्ति जॉर्ज पंचम की नाक टूट गई थी एक बार, उसकी नाक बनवाने के लिए एक मूर्तिकार को लाखों रुपए दिए गए उस टाइम पर कि नाक ढूंढ दे, तो वो मिट्टी ढूंढता रहा, पूरे भारत में ऐसी मिट्टी ना बनी कि उस मूर्ति पर लग जाए, ठीक। उसके बाद फिर असली नाक लगाने की सोची तो किसी भारतीय की नाक नहीं मिली जो उसकी नाक से मैच हो जाए। तब पता है एक व्यंग्य किया गया था कि अंग्रेज में, मतलब एक भी भारतीय ऐसा नहीं है जो अंग्रेज जैसा हो, ठीक है। यानी अंग्रेजों ने भारत पे तो राज किया मगर भारतीयों के दिलों पर राज नहीं किया, ठीक। यू पी सरकार चाणक्य के टाइम पर भी चाणक्य के विरोध में सारा साम्राज्य था, सब धनानंद के फेवर में थे, ठीक है, मगर धनानंद सही नहीं था, ठीक।
भाई ध्यान से सुन लो कि हो सकता है कि यूपी में मेजोरिटी से जीत रहे हो, हो सकता है कि पूरे देश में मोदी जी बार बार तिवार आ रहे हों, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वो सही है।
आपका मानना ये है ना?
ठीक है भाई, यूपी में राज करना और यूपी की जनता पर राज करना, मुख्यमंत्री किसी धर्म विशेष के बन के रह गए, यूपी के चौबीस करोड़ लोगों के मुख्यमंत्री नहीं है। एक समुदाय आज भी स्वीकार नहीं कर पाया उस व्यक्ति को, ये उस व्यक्ति के लिए दुर्भाग्य की बात है और इस प्रदेश के लिए भी दुर्भाग्य की बात है। ठीक है, ठीक है, सुन लो भैया, क्लियर बता रहा हूँ मैं। ठीक है, धर्म के विशेष के मुख्यमंत्री हैं और धर्म विशेष के लोगों के मुख्यमंत्री हैं। जब कोई व्यक्ति कहता है मैं कावड़ कावड़ के लिए इंतजाम होंगे और मस्जिद के लिए नहीं होंगे, तो एक आदमी क्या कहेगा, कावड़ के लिए तो होंगे, मस्जिद के लिए होना हो। जब ऐसी विचारधारा जन्म लेती है तो देश में कम्युनलवाद, बहुसंख्य बहुसंख्यकवाद बढ़ता है। ठीक है, ये देश तानाशाही की तरफ जा चुका जा रहा है और इसकी वजह सरकारें भी हैं और देश की जनता भी है।
एक लास्ट
हिटलर हिटलर ने क्रूर शासन किया तो हिटलर सिर्फ अकेला दोषी नहीं था, वहां की जनता भी दोषी थी जो हिटलर को सही मानती थी।
अभी एक माइंडसेट आइडियोलॉजी पे आपसे बात बताता हूँ। इन्होंने बोला कि योगी मान लिया वो एक रिप्रेजेंट कर रहा है। कुछ समय पहले पॉपुलेशन के ऊपर चीज़ आई थी कि भाई इतने बच्चे नहीं होने चाहिए, पॉपुलेशन कंट्रोल होनी चाहिए। तो मुस्लिम लोगों ने ये बोला कि भाई हमारी मर्जी, हम जितने चाहे बच्चे करें, ठीक है। उनकी भी तो एक आइडियोलॉजी इसके पीछे यही है कि कल को हमारी आबादी हिंदुओं से ज़्यादा हो और देश का तख्ता पलट हो और मुस्लिम शासन इस देश में आए, तो क्या वो अपने धर्म का शासक लाने की नहीं सोचते हैं? अगर उन्हें हक है, अगर वो भी तो अपने भले के लिए सोच रहे हैं, बड़े भाई हैं, वो भी तो ये चीज़ सोचते हैं कि कहीं ना कहीं ना कहीं हमारा धर्म ऊपर बढ़े, हमारी आबादी हिंदुओं से ज़्यादा हो, हम अपना प्रधानमंत्री लाएंगे, अपने हिसाब से देश चलाएंगे। तो क्या हिंदू इस बारे में सोच रहा है तो गलत कर रहा है क्या? क्यों कर रहा है?
मुसलमान सोच रहा है तो भी गलत कर रहा है, हिंदू सोच रहा है तो भी गलत कर रहा है, नहीं बिल्कुल गलत कर रहा है।
आप ले लूं,
अगर बिल्कुल के लिए कर दूं, अगर इस देश का मुसलमान ये सोचा कि संख्या बल पर अपना प्रधानमंत्री बनाएगा तो भी गलत सोच रहा है, और अगर हिंदू सोच रहा है तो भी गलत सोच रहा है।
नहीं,
धर्म के नाम पर चाहे हिंदू का शासन हो चाहे मुसलमान का शासन हो, नहीं चाहिए भैया।
आपने कितनी बार विरोध किया, आदमी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होता, एक आदमी में कमियां भी होती हैं, विशेषताएं भी होती हैं। ये आपका फर्क बनता है, आप किस तरफ को देखेंगे। ये योगी की कमियां देखते हैं, इनका अपना फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ थिंकिंग है। इनका योगी से सवाल कर, एक मिनट खत्म करके जा रहा हूँ। इनका योगी से सवाल नहीं, इनका योगी से सवाल करना भी हक बनता है, गवर्नमेंट पे आंख उठाना भी इनका हक बनता है, इनको अपना जवाब लेने का हक भी बनता है। सेम उसी तरह हमें अपने वोट देने का हक बनता है, हमें अपनी आइडियोलॉजी रिप्रेजेंट करने का हक बनता है। अगर इनसे हम इनका हक नहीं छीन रहे तो ये भी इस चीज़ की कोशिश ना करें कि हम उस चीज़ को बदलें। अगर योगी कुछ एक धर्म को वो रिप्रेजेंट कर रहा है तो क्या दिक्कत है भाई? किस
आप सुनिए,
संविधान की शपथ ली है, संविधान की शपथ ली है कि हर जाति संप्रदाय को एक समान मानेगा, सबको साथ लेकर चलेगा। और सुनो, जब वो मुख्यमंत्री बन गया, ठीक है, तो उसका भी मुख्यमंत्री है जिसने वोट दिया, और जिसने नहीं दिया उसका भी मुख्यमंत्री है।
अब इसी
ठीक है, हिंदू का भी मुख्यमंत्री है, मुसलमान का भी मुख्यमंत्री है।
कौन से हॉस्पिटल में सिर्फ हिंदुओं का इलाज होता है यार, मुझे बताओ ना।
मुझे सुनो, एक मिनट एक मिनट, अरे बता रहा हूँ, मतलब सुनो, हॉस्पिटल छोड़ो, ठीक है भाई, योगी जी रामनवमी की बधाई दे सकते हैं, ठीक है, योगी जी दिवाली की बधाई दे सकते हैं, ईद और बकरीद की क्यों नहीं दे सकते?
हाँ बताओ, क्योंकि उनका धर्म उन्हें अलाउ नहीं कर रहा।
सुनो तो धर्म के, अरे तो धर्म के मंत्री थोड़ी हैं, मुख्यमंत्री हैं।
मैं मुंह पे कह रहा हूँ तो उसकी वो पर्सनल आइडियोलॉजी है ना यार, मुख्यमंत्री होगा वो अलग से।
नहीं, पर्सनल आइडियोलॉजी मुख्यमंत्री पोर्टल से बधाई नहीं आएगी ना, फिर पर्सनल आइडियोलॉजी है तो। अगर नहीं दोगे तो किसी की नहीं दोगे, अगर बधाई नहीं दोगे तो किसी की नहीं दोगे।
नहीं नहीं सुनो, नहीं
फ्रीडम है, जैसे इनको है वैसे उसे भी है।
ये आप गलत बोल रहे हैं, यहाँ पे मैं को गलत बोल रहे हैं आप।
मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री की ऐसी कोई नहीं है।
ये मैं कह रहा हूँ किसी को बधाई नहीं देनी।
सुनो सुनो योगी आदित्य, सुनो एक मिनट एक मिनट, योगी आदित्यनाथ अपने पर्सनल हैंडल से बधाई दें, किसी भी चीज़ की दें, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर मुख्यमंत्री के हैंडल से दे रहे हैं तो प्रदेश के सभी व्यक्तियों की बधाई देंगे, सभी त्योहारों की देंगे, या तो किसी की नहीं देंगे। पहली बात, संविधान यही कहता है कि तुम्हारे आगे धर्म जाति कुछ भी नहीं है, पंथ निरपेक्ष से ऊपर उठ गए। जो पंथ निरपेक्ष से ऊपर उठता है वही देश का शासक बनता है, ठीक है, वही देश का राजा बनता है, मुख्यमंत्री बनता है, प्रधानमंत्री बनता है। मुख्यमंत्री के हैंडल से हर चीज़ की बधाई देनी पड़ेगी या किसी की नहीं देंगे, ठीक है।
एक बार मस्जिद भी गए गए पीछे जैसे उनका गए थे मस्जिद में, अगर वो इतने स्ट्रिक्ट होते नहीं, अभी पीछे जैसे वो मोदी जी योगी जी थे, गए मस्जिद में गए, अगर वो इतना ही अपने धर्म को होता नहीं जाता, गया ना भाई, वो करता है, लेकिन उसका एक पर्सनल रिलीजन है, उसका बिलीफ है, आपको क्यों चिढ़ होती है यार?
मुख्यमंत्री का पर्सनल बिलीव नहीं होता ना, संविधान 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 पर्सनल बिलीव से नहीं चलता ना, देश की कानून व्यवस्था इन चीजों को मानती नहीं ना, देश का संविधान मुख्यमंत्री पद इन चीजों को नहीं मानता ना।
वो एक, अब एक एक, एक चीज सुनिए, वो मुख्यमंत्री है, इनको कंक्लूड करूंगा और मैं जाऊंगा, बहुत देर हो
ठीक, जनसंख्या नियंत्रण बिल की बात कर रहे थे, ठीक है भाई, देश में जिस हिसाब से विस्फोटक जनसंख्या वृद्धि हुई है, ठीक है, जाहिर सी बात है जनसंख्या नियंत्रण कानून आना चाहिए, ठीक है, और देश में ज़्यादा पॉपुलेशन किसकी है नहीं है वो एक अलग विषय है, ठीक है। अब इसके बाद सुनो, अब इसके बाद सुनो, एक चीज़ और है कि भाई एक अनुमान लगाया गया था, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कि दुनिया में दो हज़ार पचास तक जो भारत की जनसंख्या है, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा होगी लेकिन घटेगी, ठीक है। जो बीस करोड़ पच्चीस करोड़ आबादी, जो चालीस करोड़ आबादी है वो सौ करोड़ के आसपास रह जाएगी, ये डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट थी, ठीक है। चाइना की भी घटेगी, चाइना की सेकंड नंबर पर आ जाएगी, इंडिया की फर्स्ट पे आ जाएगी, लेकिन घटेगी, ठीक। ये तो उसका डेटा तो नॉर्मल नॉर्मल। और रही बात इसकी आबादी की, तो भैया सुनो, आबादी कंट्रोल होनी चाहिए, उसके बहुत सारे ऑप्शन तलाशने चाहिए, ठीक है, ठीक है कि भैया ये कह रहे हैं सरकारी चीज़ों में भागीदारी, जॉब वॉब, वो सारी चीज़ें हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, ठीक है।
ऑप्शन है, मैं बताता हूँ एक ऑप्शन, सुनिए, इनसे सुन लीजिएगा, मैं बताऊंगा। अरे एक चीज से कंक्लूड करके जाऊंगा मैं, सुनिए।
हाँ हाँ बोलो।
चाइना ने पॉपुलेशन कंट्रोल करी है, अभी लेटेस्ट में हुई उनकी पॉपुलेशन कम हुई, क्या रूल था चाइना में आप बताओ मुझको? स्ट्रिक्टनेस कितनी है चाइना में? मोनार्की चलती है अभी, एक ही कम्युनिस्ट पार्टी वहां पे रूल करती है, इंडिया में तो नहीं करती। अगर वैसा ही लागू रूल कर देता मोदी तब तानाशाह कहते हैं ना आप उसे, वो कह देता एक बार, इतना सा बोला था कि भाई राशन पानी नहीं मिलेगा जिनके इससे बच्चे, तो लोगों को मिर्ची लग गई, अरे भगवान का है अल्लाह का है, बच्चे तो होंगे, करते रहो।
अल्लाह की देन है।
अल्लाह नहीं, इसमें एक धर्म को नहीं ना, भगवान की भी then है।
ये ये तो ये तो बोलते हैं, यही तो बोलते हैं अल्लाह की देन है।
ऐसा नहीं मैं कह रहा कि सिर्फ भाई मुस्लिम में ज्यादा बच्चे होते हैं, हिंदुओं में भी होते हैं, चार छह हिंदू भी करते हैं, ऐसा नहीं है। मैं हिंदुओं को भी गलत है, हमें देखना चाहिए ना हमारी जेब कितनी है। मैं अगर दो बच्चे पढ़ा पाऊंगा तो मैं दो ही करूंगा ना, मेरी छः को औकात है पढ़ाने की, फिर मैं छः करूंगा। लेकिन मैं दस बच्चे करके ये बोलूं सरकार मुझे नौकरी नहीं दे रही, सरकार मेरे बच्चे को गैस कनेक्शन नहीं दे रही, बच्चे करते हुए तो तुमने सरकार को फ़ोन करके पूछा नहीं भाई कर लूँ, लेकिन तुम्हें जब राशन चाहिए नौकरी चाहिए तब सरकार है। अरे तो सोच समझ के फैमिली प्लानिंग होती है, आठवीं नौवीं क्लास में आपको पढ़ाई जाती है चीज़ें, कितना परसेंट यूज़ करते हैं लोग उस चीज़ का, खुल के बोलूँ मैं इन चीज़ों के ऊपर।
नहीं, ये बात ठीक है, बिल्कुल सही बात है कि अपनी कैपेसिटी के हिसाब से, ठीक है, ठीक है, लेकिन लेकिन इसमें लॉ लाने की जरूरत है या लोगों को सोशल अवेयर करने की जरूरत है, ये समझना है, ठीक है।
तो चाइना की तरह हमें रूल ला देना चाहिए, मार देनी चाहिए जिनकी दो से ऊपर बच्चे हैं। कितना अवेयर करें, कितना करें बताओ?
अब
अस्पताल में फ्री मिलते हैं, लोग लगाने को तैयार नहीं है, कैसे बोलूं यार, घर पे पढ़े लिख के लगा लोग फिर भी मान नहीं रहे। कितना अवेयर करें, छाती पे लिखवा लें सब। कितनी कितने सालों से अवेयर कर रहे हैं। इंडिया के लोग ऐसे ही हैं, ट्रेन में तुम मग्गा लगाओ, मग्गा तोड़ के ले जाते हैं, सरकार गलत नहीं है। अब तुम इंडिया की बात करते हो, मोदी पे अब मैं आ रहा हूँ, अब मेरे को सुनो पाँच मिनट। योगी है, मोदी है, मोदी ने गंद फैलाया क्या पूरे देश में? ये हिंडन नदी देखो, हिमाचल में तो इतनी गंदी नदी नहीं है। कौन है ये? योगी। योगी आके फेंकता है इधर गंदगी, वो अपना चोला धोएगा इधर आके सवेरे। अब नहीं, अभी सुनिए, अभी सुनिए, कूड़ा फेंके लोग, गंदगी फैलाए लोग, लोगों को अगर मैं अभी भी चैलेंज के साथ कहता हूँ, साला इधर डस्टबिन रखोगे ना, वहां कूड़ा फेंकेंगे हम। ये इंडिया है, ये इंडिया के लोगों की मेंटेलिटी है। मैं हर बंदे के लिए कह रहा हूँ, अगर मैं बस में हूँ ना, मैं चिप्स खाऊंगा, पैकेट सोचूंगा अरे बैग में क्यों रखना, खिड़की से कौन हमारे बाप का क्या है, देश है, मर गया देश साला, फेंक दो। क्यों नहीं सुधारते हम? ट्रेन दी, वंदे भारत चलाई, साले लोगों ने सी, सीटें फाड़ दी, देखे फाड़ के चेक कर रहे हैं क्वालिटी कैसी है। जब लोग ही जाहिल है हमारे देश के, तो सरकार क्या ना करेगी। पहले खुद में सुधार लाओ। हर बंदा अगर कसम खा ले कि मैं गंदगी नहीं फैलाऊंगा, बताओ देश गंदा होगा? होगा देश गंदा? हर, अब सुनिए, इन्होंने करी थी, बिहार में बहुत साक्षरता नहीं है, बहुत गरीबी है, बहुत लोग गरीब है।
सही बोल रहे हैं आप, सही बोल रहे हैं आप,
सबसे ज्यादा आई ए एस कहाँ से आ रहे हैं? क्या वो नदी पार नहीं करते हैं? क्या वो पढ़ नहीं रहे? वो क्यों नहीं शराब बेच लेते हैं दो नंबर में? तो जिसको जो करना है वो करेगा। जिसने गरीब रह के भी आई ए एस बनना है वो बन रहा है। मनोज कुमार शर्मा जी की अभी मूवी आई, आपने आप लोगों ने देखी होगी, वो बंदा कैसे बन गया आई पी एस?
देखा है देखा है।
उसको तो गरीबी थी, उसने तो सरकार को बोला नहीं भगवान सरकार यार मुझे मेडिकल दे दे, सरकार यू पी एस सी की किताबें दे दे, सरकार ने तो उसकी हेल्प नहीं करी। आज कितने बड़े पद पे हैं पूरे देश में। मान
कुछ लोग जो हिंदू मुसलमान करते हैं ना।
हिंदू मुसलमान कौन करता है भाई जिसके माइंड में नहीं? मैंने आपको पहले भी क्लियरली बोली कि जो वेल एजुकेटेड पर्सन है, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो, वो इन लफड़ों में नहीं पड़ता। उसका मेन काम है पैसा कमाना। पैसा किसी धर्म का नहीं है। पाँच सौ का नोट हिंदू के हाथ से गिरे, मुसलमान के हाथ से गिरे, नीचे पाँच सौ का ही रहना है। ये तो ऊपर वाले उसके ऊपर लड़ते रहेंगे, जिनने कमाना वो तो कमा रहे हैं। ऐसा कोई सरकार नहीं है जो राजनीति धर्म के नाम पर ना करती हो। कोई सरकार नहीं है, मैं खुला कह रहा हूँ ना। मैं किसी पार्टी को, मैंने Congress को भी वोट दिया है और दूसरी Bjp को भी दे। जब सेंटर में मोदी जी की बात आती है, अगर मुझे मोदी और मैं rahul gandhi को कंपेयर करूं, मुझे rahul gandhi से कहीं बेटर मोदी जी लगते हैं, मैं उन्हें वोट देता हूं। जब बात दूसरी चीज, चाहे मुझे उसका भाषण देने का तरीका ही अच्छा लगता हो, वो मेरा सोल इंडिपेंडेंट डिसीजन है, आप उसमें मुझे नहीं पूछ सकते क्यों मैं मोदी को वोट दूं। चाहे मैं अंधभक्ति में ही दूं, नहीं, चाहे मैं इस चीज को यह बोल दूं कि मान लीजिए मैं अंधभक्ति में ही दे रहा हूँ, मेरा राइट है ना, मुझे सरकार ने वोट दिया, मैंने दिया। अब सुनिए, दिया ना मुझे राइट। अब सुनिए, मेरा डिस्ट्रिक्ट है, मैं सुजानपुर विधानसभा से हूँ, हमीरपुर हिमाचल प्रदेश का रहने वाला हूँ। अब सुनिए, नहीं नहीं, अरे इनको मत बोलो, अरे ठीक है जाने दो भाई, अरे जाने दो यार, कोई नहीं भागता, सबके पास फ्री, मैं भी जा रहा हूँ। सुनिए, मैंने Congress के उम्मीदवार थे राजेंद्र राणा जी, मैंने उनको वोट दे रखा है, ओपनली कह रहा हूँ, मोदी की इतनी तारीफ कर दी मैंने। भाई जो बंदा मेरे मेरे परिवार ने मुझे ये सिखाया कि never give vote on party, party के नाम पे कोई वोट मत दो। मुझे अगर मोदी सही लगता है मैं मोदी को वोट दूंगा, मुझे सोनिया गांधी अच्छी लगती है मैं उसे भी वोट दूंगा, मुझे मनमोहन मनमोहन जी की जो अच्छी क्वालिटीज लगती थी, he is a very literate person, P H D holder बंदा था, इकोनॉमिक्स था वो, उसकी जो क्वालिटी है मुझे अच्छी लगी, मैं उसके ऊपर कभी नहीं बोलता। तो ये।